नमस्कार दोस्तों, University dream के इस यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत मैं करता हूं। तो जिन लोगों का DU B.Ed में एडमिशन हुआ है उनको बहुत बहुत बधाई। तो हम आ जाते हैं कि सिलेबस क्या होगा आपका। अभी तक हम जो ग्रेजुएशन और पीजी पढ़ के आए थे तो क्या वैसा ही सिलेबस होता है? तो नहीं, वैसा कुछ नहीं होता है। तो हमको पहले जो D O E dot D U dot A C dot in यह वेबसाइट याद कर लेना है। अगर आपका DU B.Ed में पढ़ रहे हैं, आपको जो भी कॉलेज मिला हो, एस पी एम चाहे एल आई सी चाहे cie चाहे mvce, ठीक है। तो ये मेन वेबसाइट है, आपको इसको याद कर लेना है। यहीं पे आपको सारा चीज़ देखने को मिलेगा। तो मैंने एकेडमिक्स में आकर B.Ed syllabus खोला और आप ऑल अबाउट B.Ed programme के बारे में पढ़ सकते हैं। तो हमारा जो B.Ed फर्स्ट ईयर का प्रोग्राम है वो टोटल कितने मार्क्स का है? टोटल है आपका 800 मार्क्स का, ठीक है ना। टोटल 800 मार्क्स का हमारा पेपर होता है और ये एनुअल एग्जामिनेशन है। ये गलती नहीं सोचना कि सेमेस्टर एग्जाम होगा, यहाँ पे एनुअल एग्जामिनेशन होता है। क्लासरूम पूरा प्रॉपर करनी पड़ेगी, जो भी आपको टास्क दिया जाएगा वो पूरा करना पड़ेगा। थोड़ा लेट लतीफ़ी चल सकता है, पर कुछ कुछ टीचर्स का काम एकदम टू the time और मतलब करना होगा। जो भी बोलेंगे वो उसी ऑन the time उसको एकदम समय पे एकदम पूर्णतः क्लियरली करना पड़ेगा, ठीक है ना। ये नहीं कि आप लेट लतीफ़ी कर रहे हैं तो आप उसके खामियाजा भुगतने का तैयार रहिएगा। तो फिर अगली बात आ जाते हैं हम कि अब ये जो है आ, आ, ये जो लिखा हुआ है फाउंडेशन कोर्स जिसको बोलते हैं, तो फाउंडेशन कोर्स में हमारे पांच पेपर आते हैं, F one, F two, F three, F four, F five. Papers के नाम लिखे हैं। एफ वन हम लोग टर्मिनोलॉजी याद कर लेते हैं, एफ वन एफ टू जल्दी आपको याद हो जाएगा। ये भी हम लोग को भी शुरू में कठिन लगता था, एफ वन क्या एफ टू क्या, फिर जल्दी वो आ जाएगा ध्यान में कि आप फिर ये एजुकेशन इन कंटेम्प्रेरी इंडिया नहीं बोलेंगे, एफ वन बोल के काम निकाल लेंगे। तो एफ टू है तो सी human development diversity and learning, इसको शॉर्ट में बोल देंगे कि एच डी डी एल बोल देंगे। कॉन्सेप्चुअल फाउंडेशन ऑफ एजुकेशन जो है तो एफ थ्री है ये, और gender school and society F four है, और एफ फाइव जो है K D S S, knowledge discipline and school and society है, सब्जेक्ट सब्जेक्ट है, तो ये के डी एस एस है। तो F F one, F two, F three, F four, F five है, ठीक है। तो ये पांच पेपर है फाउंडेशन जिनको बोलते हैं। तो आप इस पर सिलेबस इसको ओपन करके देख सकते हैं, इसके बारे में अलग से बात करेंगे, पर मैं मार्क्स को आ, करा रहा हूँ कि मार्क्स कैसे कैसे आएंगे। तो ये हो गया आपका। तो जो एफ वन है सौ मार्क्स का, एफ टू है सौ मार्क्स का, एफ थ्री है सौ मार्क्स का, F four and F five both fifty fifty marks का, तो मतलब बोथ हो गए सौ मार्क्स के ना, पचास पचास सौ मार्क्स। तो इधर ये तीन सौ, तीन सौ और सौ, चार सौ मार्क्स हो गए टोटल। तो हमारा जो फाउंडेशन पेपर है वो चार सौ मार्क्स का है, ध्यान देना है। एफ वन सौ मार्क्स, एफ टू सौ मार्क्स, एफ थ्री सौ marks, F four and F five fifty fifty, तो फिफ्टी फिफ्टी हो गए सौ और उधर तीन सौ, चार सौ मार्क्स के उधर हो गए। अब आ जाते हैं अब ये सेकेंड ईयर का है, F six F seven second year का है, तो उसमें नहीं जाना है। अब आ जाते हैं पेडागॉजी की बात करते हैं। तो पेडागॉजी वन जो हमने भरा था, अब वो पेडागॉजी जो भरा था, अब यहाँ पे देखोगे कि पेडागॉजी क्या पढ़ना होता है। तो जो होता है पेडागॉजी आपका वन होता है, वो सौ मार्क्स का होता है, ठीक है। तो आपका लैंग्वेज है कि science, mathematics, social science, commerce, तो आपको पता होगा, तो वो सौ मार्क्स का ही होता है। अब आ जाते हैं पेडागॉजी टू। अब पेडागॉजी टू आपका क्या है, अब पेडागॉजी टू भी टू है, वही भी सौ मार्क्स का होता है, तो ये भी सौ हो गया। तो आपका जो भी है हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत, वन जो बायोलॉजी है, इंटीग्रेटेड साइंस है, मैथमेटिक्स है, हिस्ट्री है, पोल साइंस है, इकोनॉमिक्स, ज्योग्राफी, ठीक है, psychology, sociology, social science, commerce, home science, ठीक है। तो ये सब है सौ मार्क्स हो जाएंगे, कोई एक आपको मिलेगा, आपको पता ही होगा इतना। इलेक्टिव पेपर आपका नहीं है, सेकेंड ईयर का है। इलेक्टिव पेपर ये सेकेंड ईयर है, ये हम लोग का अभी सेकेंड ईयर में पढ़ रहे हैं इसको। तो ये इलेक्टिव पेपर है, सौ सौ मार्क्स का होता है, सेकेंड ईयर के लिए होता है, इसको छोड़ देते हैं। हमारा जो काम फर्स्ट ईयर के लिए उसको जानते हैं। अब ये E P C one and E P C two, E P C one and E P C two first year के लिए है, and three and four second year के लिए है। ये फर्स्ट ईयर है जो मैंने लगाया, E P C one and E P C two first year, three and four second year, तो उसमें नहीं जाना है, सेकेंड ईयर में नहीं जाना है, आपको ध्यान देना है। तो ई पी सी वन जो है ये पचास मार्क्स का होता है, जिसमें आर्ट, क्राफ्ट एंड एस्थेटिक्स सीखते हैं हम। और ई पी सी टू जो है critical understanding of I C T जो है ये भी पचास मार्क्स का होता है, जिसमें आपको कंप्यूटर्स के बारे में बहुत सारे जो चीज़ों के बारे में बताया जाएगा, गूगल फॉर्म कैसे क्रिएट करते हैं, ये सब विविध चीज़ें बताई जाती हैं। तो ये हो गया, तो पचास पचास यहाँ भी मार्क्स के होते हैं। जो आर्ट क्राफ्ट एंड एस्थेटिक्स है वो उसमें आपको दो चीज़ करने को मिलेगा, एक म्यूजिक, दूसरा आर्ट ड्राइंग करना। तो म्यूजिक पचास, कोई एक लेंगे, ऑप्शनल है, ये म्यूजिक लेंगे। अब ये सी आई का जो मैं बता रहा हूँ, महर्षि वाल्मीकि में थोड़ा सा डिफरेंट है, वहाँ पे कुछ थोड़ा सा अलग कराया जाता है। मैं उसका डिटेल वीडियो उसके अलग से बता दूंगा कि महर्षि वाल्मीकि में क्या होता है प्रॉपर, क्योंकि मेरा एक दोस्त करते हैं वहाँ पे। ये सी आई में जो होता है असेंबली नहीं लगती है, प्रेयर्स नहीं कराया जाता है, पर महर्षि वाल्मीकि में I think prayer होते हैं। मेरे दोस्त हैं वो, उनसे मेरी बात हुई थी, उन्होंने बताया था कैसा होता है। मैं एक अलग से उनके भी सेपरेट वीडियो बनाऊंगा तो आपको विधिवत बता देंगे, ठीक है। तो आगे आगे कि ये हो गया सौ मार्क्स का, पचास पचास सौ मार्क्स, ठीक है। A P C three and four छोड़ देना है, वो सेकेंड ईयर का है। अब आ जाते हैं हम, अब नंबर ऐड करते हैं कितना कितना हो गया। तो जो हमारा था ये, हाँ, ई पी सी, यहाँ पे चार सौ मार्क्स था फाउंडेशन पेपर, और पेडागॉजी वन सौ मार्क्स, पेडागॉजी टू सौ मार्क्स, तो चार दो छः सौ मार्क्स हो गए, ठीक है। छः सौ मार्क्स इधर हो गए, और आ जाता है फिर यहाँ पे सौ मार्क्स यहाँ पे ना, तो यहाँ पे सौ मार्क्स है, तो छः एक सात सौ मार्क्स हमारे दिख रहे हैं, सात सौ मार्क्स हो गए, सात सात सेवन हंड्रेड मार्क्स हो गए। अब बचा सौ मार्क्स, और सौ मार्क्स अब क्या होता है, उसमें एक होता है ट्यूटोरियल, ट्यूटोरियल एक बोलते हैं। ट्यूटोरियल होता है जिसमें आप अपने एक आपको टीचर्स अलॉट हो जाएंगे और आप उनसे जाके उनसे पर्सनली बात करेंगे। और हर एक ट्यूटोरियल हर एक टीचर के अंदर में चार से पाँच या तीन चार पाँच, मैक्सिमम पाँच बच्चे होंगे, कम से कम तीन और चार मैक्स ज़्यादा से ज़्यादा चार होते हैं, कभी कभी पाँच भी हो जाते हैं और कम से कम तीन होंगे और ज़्यादा से ज़्यादा चार या पाँच रखते हैं, ठीक है ना, कभी कभी पाँच रहेंगे, ठीक है। तो ट्यूटोरियल में आपको पाँच बच्चे होंगे और अलग अलग पेडागॉजी, कोई किसी का ही पढ़ सकता है, कोई दिक्कत नहीं, कोई भी टीचर मिल जाएगा आपको रैंडम, और आप उनसे सीखेंगे, पर्सनली बात करेंगे, टॉक होती है one to one, face to face, कि आपको और कुछ कुछ टास्क दिए जाएंगे, कुछ आपको बुक्स पढ़ने को दिया जाएगा और उस पर आपको बुक रिव्यू हो गया, मूवी रिव्यू हो गया, कोई सर्च करना हो गया, और आप अपने पर्सनल लाइफ के बारे में बात कर सकते हैं ट्यूटोरियल में, ठीक। तो ट्यूटोरियल हो गया पचास मार्क्स का, अब ये हो गया पचास मार्क्स का। और पचास नंबर का होता है एफ ओ, इसमें फील्ड विजिट होता है, आपको पांच स्थानों पे, जैसे प्रगति मैदान हो गया, ठीक है, अलग अलग जगह ले जाते हैं। जैसे हम लोग के समय तो हम लोग को प्रगति मैदान में ले गए थे, अंबेडकर पार्क और जो म्यूजियम है, सॉरी म्यूज विधानसभा जो अंबेडकर पार्क है, जो प्रगति मैदान में जो गांधी जी का है स्थान, वहाँ पर हम लोग गए थे। और उसके बाद जो बिरला हाउस है जो इसको बोलते हैं, ठीक है, प्रगति मैदान में। और उसके बगल में ही जो है आपका है, आ, क्या बोलते हैं, मैं नाम मैं दिल्ली का नेटिव नहीं, मुझे एग्जैक्ट या नाम नहीं याद आ रहा है, काफ़ी दिन हो गया हम लोग को गए हुए। तो वहाँ पे हम लोग गए थे। एक जो है लोधी गार्डन, हाँ मुझे याद है लोधी गार्डन हम गए थे। और एक म्यूजियम गए थे हम लोग, साइंस सेंटर, और एक अंबेडकर पार्क गए थे। और इसी तरह से चार पांच स्थानों पर ले जाया जाता है आपको और आपको वहाँ घुमाया जाएगा। तो पचास नंबर का वो पेपर होता है। तो पचास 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 ट्यूटोरियल हो गया, मैं फिर से जोड़ा देता हूँ, पचास नंबर ट्यूटोरियल, पचास number F O field visit इसको बोलते हैं, ठीक है। फील्ड विजिट में आपको फिर पचास नंबर में एक और इसमें और भी चीज़ें ऐड हो जाती हैं कि आपको स्कूल एक अलॉट होगा, स्कूल में आपको जाकर स्कूल के पीछे बैठे रहेंगे और टीचर कैसे पढ़ाते हैं वो आपको देखना है। अपने पेडोगॉजी सब्जेक्ट का, मान लो आप पेडोगॉजी आपका साइंस साइंस है तो साइंस आप साइंस के कोई टीचर होंगे जो कोई भी स्कूल दिल्ली गवर्नमेंट का या केंद्रीय विद्यालय या प्राइवेट स्कूल आपको अलॉट कर दिया जाएगा, एक सुपरवाइजर अलॉट कर दिया जाएंगे, आप उनके अंडर में काम करेंगे और आपको स्कूल में डेली जाना होगा। हफ्ते में आपको डिसाइड दिन बता दिया जाता है कौन कौन सा दिन जाना है, टाइम बता, आप स्कूल के अपने टाइमिंग अनुसार जाएंगे और वहाँ पे आप जाके स्कूल के पीछे स्कूल में पीछे जाके बैठेंगे और टीचर जो पढ़ाएगा उसका पूरा बनाएंगे कि टीचर ने क्या किया, कैसे पढ़ाया, कौन सा स्टिमुलस यूज किया, क्या क्या दिखाया, कैसे पढ़ा रहा था, कौन सा उसका तरीका अच्छा था। और उससे फिर रिफ्लेक्शन भी लिखना होता है कि क्या आपको अच्छा लगा, कैसे तरीका होता है। और आपके जो सुपरवाइज़र होंगे जो वो खुद भी बताएंगे कैसे कैसे क्या करना है। तो ये टोटल आठ सौ मार्क्स का जो हमारा बीएड का सिलेबस है वो आपके सामने है। तो आठ सौ मार्क्स मैंने पूरी तरह से डिवाइड मैंने बता दिया। और जो हमारा एग्जामिनेशन होता है वो टोटली एनुअल होता है, कोई सेमेस्टर वाइज नहीं है। और कोई सोचे कि सेमेस्टर वाइज हो जाएगा तो नहीं है।
एनुअल एग्जामिनेशन सिस्टम होता है। और आपका आ, आ, बहुत ही छः आपका छः पेपर है, सॉरी सात पेपर होता है। तो बहुत ही जल्दी आपका पेपर देखेंगे तो बीत जाएगा, हर एक दिन का गैप मिलेगा बस आपको पेपर में, तो तैयारी करके रहना होता है। आशा करता हूँ आप लोग स्वस्थ होंगे और जल्द ही आप लोग से मुलाकात होगी और हमारे साथ बने रहें चैनल के साथ। और अगर आपका कोई कमेंट है, कोई मतलब क्वेरी है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें। अगर मुझे लगेगा कि आपसे बात करने लायक है, कोई कमेंट आपका जेन्युइन है तो मतलब कंसर्न, तो मैं जल्द ही आपको अपना नंबर भेज दूँगा ताकि हम आपसे बात कर पाएँ। और आप जब यहाँ पे कैंपस में आएँगे तो जल्दी आपसे हम लोग रूबरू हो जाएंगे और मज़ा आएगा कैंपस में। आप कैंपस को अच्छे से एंजॉय करें। हम लोग जब आए थे तो कोविड का समय था, तो उतना अच्छा कोई सीनियर का कोई गाइडेंस नहीं था, तो बहुत ज़्यादा एफ फोर ट्यूटोरियल बहुत सारी चीज़ें को कोई जानकारी नहीं थी, कुछ पता नहीं चल पा रहा था। पर I hope आप लोग आएँगे तो शायद हम लोग कुछ मदद कर पाएँ, कुछ अनुभव अपने आप को साझा कर पाएँ। तो जल्दी हम मिलते हैं, तो चैनल को अपना प्यार दें, बने रहें चैनल के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।